मॉन्स्टर को मार देता है। हमें जानने को मिलता है कि मीका एक वैम्पायर बन चुका है। वहाँ पर और भी वैम्पायर आते हैं और उन लोगों से कहते हैं कि वो उन्हें प्रोटेक्ट कर सकते हैं, अगर वो उन्हें अपना ब्लड दे तो। इस पर सभी ह्यूमन तैयार थे। वहीं पर एक छोटी बच्ची आती है और मीका को अपना ब्लड ऑफ़र करती है। मीका को उसे देखकर अपना पास्ट याद आ गया था और हमें जानने को मिलता है कि जब यूचिरो उस जगह से भागा था, तभी वहाँ पर तीन लोग आए थे, जो कि मीका को खत्म करने वाले थे, लेकिन उसी दौरान वहाँ पर क्वीन कुरेल भी आती है। वो अभी मीका को पड़ा हुआ देखती है। हालाँकि मीका मरने वाला था, लेकिन वो कहती है कि उसे मीका चाहिए। इसी वजह से फिर वो उसे अपना ब्लड दे देती है, जिसकी वजह से मीका तब से एक वैम्पायर बन गया है। वैसे इसके बाद अब हम यूचिरो को देखते हैं। वो फिर से स्कूल आ रहा था, लेकिन उसी दौरान वो एक लड़के से टकराता है। वो लड़का इतना गुस्से वाला था कि वो तुरंत ही उसे एक पंच मार देता है। हालाँकि वो उसे जवाब नहीं देता। बाद में यूची और सिनोवा उससे पूछ रहे थे कि उसके चेहरे पर कैसे चोट लगी, लेकिन वो बताता नहीं कि उसकी फाइट हुई थी। अब इसके बाद वो अपनी क्लास में पहुँचता है, जो कि अभी गुरेन लेने वाला था। यहाँ पर पहले तो वो एक स्पीच देता और इसके बाद अपनी सीट पर जाता है, लेकिन वहाँ उस सीट पर वही लड़का बैठा था जिसने यूचिरो को मारा था। अब यूचिरो को भी गुस्सा आ रहा था, इस वजह से उन दोनों में फाइट होती है, लेकिन गुरेन उन दोनों को ही पीटते हुए वहाँ से दूर फेंक देता है और कहता है कि उन्हें क्लास में नहीं लड़ना चाहिए। वैसे बाद में उनकी मुलाकात एक नई इंस्ट्रक्टर से होती है, जो कि उनका एक टेस्ट ले रही थी। इसमें उन्हें दो लोगों की टीम बनाकर कुछ रोबोटिक टाइप मॉन्स्टर से लड़ना है। यहाँ पर सभी की टीम बन जाती है, लेकिन यूचिरो को कोई भी नहीं मिला था और आखिर में सिर्फ़ किमीजुकी ही बचा हुआ था। इसी वजह से उसे किमीजुकी के साथ ही टीम बनानी पड़ती है। फाइट के दौरान अचानक से किमीजुकी को पता चलता है कि उसकी बहन की तबीयत बहुत खराब है, जो कि अभी हॉस्पिटल में है, लेकिन वो फाइट पर ध्यान दे रहा था। पर यूचिरो कहता है कि तुम पागल हो क्या, तुम्हें अभी वहाँ जाना चाहिए। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि वो वहाँ पर पहुँच चुका था। डॉक्टर बताते हैं कि अभी तो उसकी सिस्टर ठीक है, लेकिन वो वायरस उसकी बॉडी पर हावी हो रहा है। अब बाद में यूचिरो और किमीजुकी दोनों ही इस बारे में बात कर रहे थे, क्योंकि उनके हाथ बने हुए हैं, इसी वजह से वो दूर नहीं जा सकते थे। आज पूरे दिन उन्हें इसी तरह से हाथ बाँध कर रहना होगा, इसी वजह से उनकी दोस्ती हो जाती है। अगले सीन में हम देखते हैं कि जब यूचिरो के हाथ खुल चुके थे तो वो वहाँ पर आकर गुरेन पर हमला कर देता है। वो उससे डिमांड करता है कि उसे एक वेपन चाहिए जो कि वैम्पायर को खत्म कर पाए। गुरेन उससे कहता है कि ठीक है, वो उसे वेपन दे देगा, लेकिन अगले ही अटैक में उसने यूचिरो को बेहोश कर दिया था। यूचिरो जब वापस लौटता है तो उसे लगता है कि गुरेन मज़ाक कर रहा है, लेकिन सिनोवा उसे बताती है कि गुरेन कभी अपनी प्रॉमिस नहीं तोड़ता। अगले दिन जब गुरेन उनकी क्लास में आता है तो यूचिरो वेपन की डिमांड करता है और वहीं किमीजुकी भी अपने लिए एक वेपन की डिमांड कर रहा था। पर उसी टाइम गुरेन उनको मारते हुए कहता है कि पहले उन्हें अपने गुस्से पर काम करना चाहिए। वैसे वो इंस्ट्रक्टर से पूछता है कि क्या उनके हिसाब से कोई ऐसा है जिसे इस वेपन टेस्ट के लिए चुना जा सके, तो वो बताती है कि यूची को चुना जा सकता है क्योंकि उस पर डीमन स्पिरिट्स की एनर्जी का कोई असर नहीं होता। टेस्ट लेने के लिए गुरेन ने अपनी तलवार नीचे लगा दी थी। सभी बच्चे बेहोश हो जाते हैं और सिर्फ़ कुछ ही बच्चे खड़े हुए थे, जिनमें से एक यूची भी था।
अब उन सभी को एक टेस्ट के लिए ले जाया जाता है। रास्ते में गुरेन ये बात जानता था कि यूची सच में कमज़ोर है, क्योंकि उसे लड़ने का बिल्कुल एक्सपीरियंस नहीं है और वो डरता भी है। लेकिन एक डीमन को अपने वश में कर लेना उसके लिए बहुत अच्छा होगा, अगर उसकी कभी वैम्पायर से फाइट होती है तो। वैसे अब वो वहाँ पर पहुँचते हैं जहाँ उन्हें वो टेस्ट देना था, पर वहाँ पर बहुत सारे डीमन हेड लगे हुए थे। अभी गुरेन उन्हें पहले ही वार्निंग देता है कि अगर उन्होंने गलती की तो वो डीमन के वश में आ जाएँगे। अब यहाँ पर जब वो टेस्ट दे रहे थे तो हम सबसे पहले यूचीरो को देखते हैं। वो डीमन के सामने था। वो डीमन उससे कह रही थी कि वो उसे पावर दे सकती है, लेकिन इसके लिए यूचीरो को उसके वश में आना होगा, पर वो इसके लिए तुरंत मना कर देता है। अब वो डीमन उसे बांधकर उसकी दोस्तों की इमेज दिखाती है, जो कि उससे कह रहे थे कि अगर उसे स्ट्रांग बनना है तो उसे इस डीमन की बात मान लेनी चाहिए। लेकिन यूचिरो इस ड्रीम को भी तोड़ने में कामयाब रहता है। बाद में उसकी उस डीमन से मुलाकात होती है जिसका नाम था सीरा मारू। वो कहती है कि इतनी बात करने के बाद मैं तुम्हें लाइक करने लगी हूँ, मैं तुम्हें अपनी पावर दूँगी, लेकिन सिर्फ़ एक शर्त पर कि तुम जब भी कभी किसी वैम्पायर को देखोगे तो तुम्हें उसे खत्म करना होगा, चाहे वो कोई भी क्यों ना हो। इस पर यूचिरो को कोई तकलीफ़ नहीं थी, क्योंकि वो तो यही चाहता है कि इस दुनिया के सारे वैम्पायर मारे जाए। इस पर सीरा मारू कहती है कि ठीक है, तो जब भी तुम एक वैम्पायर को मारने में नाकाम होगे तब मैं तुम्हारी बॉडी पर कब्जा कर लूँगी। यूचिरो इस शर्त के लिए मान जाता है। वैसे अब इसके बाद वो वापस से जाग गया था। उसकी मुलाकात किमीजुकी से होती है, जो कि पहले ही अपनी डीमन स्पिरिट को वश में कर चुका है। इसके बाद फिर हम यूची को देखते हैं। वो अभी अपनी ड्रीम में था। वहाँ पर उसकी मुलाकात अपनी बहन से होती है, जो कि असल में वही डीमन थी। वो उसे बता रही थी कि यूची कितना कमज़ोर है और वो खुद से कभी उस वैम्पायर को नहीं हरा पाएगा जिसने उसकी बहन को मारा है, और इसीलिए अगर वो चाहे तो इसमें वो डीमन उसकी मदद कर सकती है। यूची डरा हुआ था, इसीलिए वो हाँ कर देता है, जिस वजह से उस डीमन का उसकी बॉडी पर कब्जा हो गया था। अभी यूची जब जागता है तो वो डीमन उस पर हावी थी और यहाँ पर कुछ भी किया नहीं जा सकता था। इस वजह से गुरेन कहता है कि हमें यूची को खत्म करना होगा। यूची भी उन पर हमला कर रहा था, लेकिन यूचिरो और किमीजुकी किसी तरह से उसके अटैक्स को रोकते हैं। वो उनके दोस्त हैं, इस वजह से वो उसे मारना नहीं चाहते थे। लड़ाई के दौरान यूचिरो अपनी तलवार को अलग फेंक देता है। अभी यूची ने उसकी तरफ़ अपना स्पेशल वेपन तान रखा था, लेकिन यूचिरो के कॉन्फिडेंस की वजह से वो वहाँ से नहीं हटता और अचानक से यूची भी अपने सेंसेस वापस से रीगेन कर लेता है और अब वो नॉर्मल हो चुका था। वो तुरंत ही यूचिरो के पास आकर उसे गले लगा लेता।